हेलो दोस्तों, Mobile Tricks Support चैनल पर आप सब लोगों को फिर से बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में आपको दिखाने जा रहा हूँ आप अपने pan card पर एक mobile number कैसे लिंक कर सकते हैं और साथ ही साथ आप अपने pan card पर एक ईमेल आईडी कैसे लिंक कर सकते हैं। जैसे कि दोस्तों, अगर आपके pan card पर कोई भी mobile number link नहीं है, साथ ही साथ कोई भी ईमेल आईडी भी लिंक नहीं है, तो आप ऑनलाइन ही उसको लिंक कर सकते हैं बिल्कुल फ्री में। क्योंकि दोस्तों, आपका जो pan card है उसमें आपको कोई भी चीज़ अपडेट करना है ऑनलाइन, तो आपके pan card के साथ mobile number link होना ज़रूरी है। या तो आपका pan card कहीं पर खो जाता है तो उसको डाउनलोड करने के लिए भी आपके pan card के साथ आपका जो mobile number है ये लिंक होना ज़रूरी है। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में आपको स्टेप बाय स्टेप दिखाने वाला हूं कि ऑनलाइन कैसे आप अपने pan card पर एक mobile number link कर सकते हैं, साथ ही साथ एक ईमेल आईडी भी लिंक कर सकते हैं। तो दोस्तों, अगर आपको ये सब जानना है तो मेरे साथ बने रहे और वीडियो को प्लीज़ एंड तक का देखते रहिएगा। तो दोस्तों, अपने pan card के साथ एक mobile number link करने के लिए और एक ईमेल आईडी लिंक करने के लिए आपको इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में एक लिंक मिलेगा। जैसे आप उस लिंक पर क्लिक करेंगे तो आप डायरेक्ट इस पेज पर आएंगे। इस पेज पर आने के बाद में दोस्तों आपको यहाँ पर स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पर आपका जो pan card है उसी pan card नंबर को यहाँ पर डालना है और यहाँ पर आपका जो आधार कार्ड है उसी आधार कार्ड नंबर को आपको यहाँ पर डालना है। यहाँ पर आप जो भी ईमेल आईडी को लिंक करना चाहती है अपनी pan card के साथ उसी ईमेल आईडी को यहाँ पर डालना है और यहाँ पर आप जो भी mobile number को अपने pan card के साथ लिंक करना चाहती है उसी mobile number को आपको यहाँ पर डालना है और यहाँ पर आपको टर्म्स को एक्सेप्ट करना है और यहाँ पर आपको स्क्रॉल डाउन करना है। यहाँ पर आपको एक कैप्चा देखने को मिलेगा, इस कैप्चे को आपको यहाँ पर सेम टू सेम टाइप कर देना है और उसके बाद में यहाँ पर आपको सबमिट पर क्लिक करना है। तो सबमिट पर क्लिक करते ही दोस्तों यहाँ पर आपके सामने ये पेज ओपन हो जाएगा। इस पेज पर आने के बाद में दोस्तों आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा कंटिन्यू विथ ई के वाई सी। तो यहाँ पर अपने pan card के साथ अपने mobile number को लिंक करने के लिए आपको यहाँ पर आधार ई के वाई सी करना होगा। तो यहाँ पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपके आधार कार्ड पर जो भी mobile number रजिस्टर है उसी mobile number पर एक ओ टी पी सेंड किया जाएगा। इस ओ टी पी को आपको यहाँ पर डालना है और यहाँ पर आपको सबमिट पर क्लिक करना है। तो यहाँ पर आपके आधार कार्ड पर आपका जो भी एड्रेस है उसी एड्रेस को आपको यहाँ पर ऑटोमेटिकली डिटेक्ट कर लेगा। तो यहाँ पर आपको एक बार चेक कर लेना है कि सब कुछ सही है या मिस्टेक है। अगर आपको लगता है कि मिस्टेक है तो यहाँ पर आपको उसको सुधारना है और उसके बाद में यहाँ पर आपको स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पर आपको वेरीफाई पर क्लिक करना है। उसके बाद में आपके सामने ये पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपने जो भी नई mobile number डाला है उसी mobile number को यहाँ पर देखने को मिलेगा और यहाँ पर आपने जो भी ईमेल आईडी डाला है यहाँ पर आपको ईमेल आईडी भी देखने को मिल जाएगा। ठीक है, तो आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा वेरीफाई एंड गेट ओटीपी, आपको इस पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको ओके पर क्लिक करना है। तो यहाँ पर आपने जो भी mobile number डाला है उसी mobile number पर एक ओटीपी सेंड किया जाएगा। इस ओटीपी को आपको यहाँ पर डालना है और यहाँ पर आपने जो भी ईमेल आईडी डाला है उसी ईमेल आईडी पर भी एक ओटीपी सेंड किया जाएगा। इस ओटीपी को आपको यहाँ पर डालना है और यहाँ पर आपको वैलिडेट पर क्लिक करना है। उसके बाद में यहाँ पर दोस्तों आपको देखने को मिलेगा जनरेट एंड सेव प्रिंट, आपको इस पर क्लिक करना है। तो यहाँ पर दोस्तों आपका जो अपडेट है ये रिक्वेस्ट सक्सेसफुली हो चुका है, जैसे कि दोस्तों यहाँ पर आप देख पा रही है।
और यहाँ पर नीचे आप स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पर आपको एक एक्नॉलेजमेंट रिसिप्ट भी दिया हुआ है। यहाँ से आपको इस एक्नॉलेजमेंट रिसिप्ट को यहाँ से अगर आप चाहे तो एक स्क्रीनशॉट लेके भी रख सकती हैं और यहाँ पर अगर आप चाहे तो उसको डाउनलोड भी कर सकती हैं, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों आपका जो रिक्वेस्ट है ये सक्सेसफुली हो चुका है। उसके बाद में आपको कुछ दिन वेट करना है और अगर आप चाहे तो उसका Status भी चेक कर सकते हैं कि आपने जो रिक्वेस्ट भेजा है उसको रिजेक्ट कर दिया गया या एक्सेप्ट किया गया। तो Status को चेक करने के लिए आपको यहाँ से बैक करना है। तो यहाँ पर आपने जो भी रिक्वेस्ट भेजा है उसका Status को चेक करने के लिए आपको इस पेज पर आना है। इसका लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ठीक है। यहाँ पर आने के बाद में दोस्तों आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा एप्लीकेशन टाइप, आपको यहाँ पर सिलेक्ट पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा पैन न्यू चेंज रिक्वेस्ट, आपको इस पर टिक लगाना है। और यहाँ पर आपका जो भी एक्नॉलेजमेंट नंबर है उसी नंबर को यहाँ पर डालना है। यहाँ पर आपको एक कैप्चा देखने को मिलेगा, इस कैप्चे को आपको यहाँ पर सेम टू सेम टाइप करना है और उसके बाद में यहाँ पर आपको सबमिट पर क्लिक करना है। तो यहाँ पर दोस्तों आपका जो Status ये आपको देखने को मिल जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों इसी तरह आप बहुत ही आसानी से आपका जो pan card है उसी pan card पर आप ऑनलाइन ही एक mobile number link कर सकती हैं और साथ ही साथ आप एक ईमेल आईडी को भी लिंक कर सकती हैं, ठीक है।